नेहा, ये तुम क्या लिख रही हो? मैं बुलेट ट्रेन पर निबंध लिख रही हूँ। निबंध क्या होता है? आइए हम भी निबंध के बारे में जानें। किसी विषय पर गद्य के रूप में बिंदु बार व्यक्त किए गए विचारों वाले सार गर्भित लेख को निबंध कहते हैं। निबंध के प्रकार, विषय और शैली की दृष्टि से निबंध अनेक प्रकार के होते हैं। वर्णनात्मक, विचारात्मक, विवरणात्मक और भावात्मक। nibandh lekhan में ध्यान रखने योग्य मुख्य बातें। निबंध किसी भी प्रकार का हो, लिखने से पहले उसकी रूपरेखा बना लेनी चाहिए। निबंध में कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक बात कहने का प्रयास करना चाहिए। एक अच्छा निबंध लिखने के लिए निम्नलिखित मुख्य बातों का ध्यान रखना जरूरी है। निबंध में व्यक्त विचारों में क्रमबद्धता व तारतम्यता होनी चाहिए। निबंध की भाषा विषय के अनुरूप होनी चाहिए। निबंध में वर्तनी शुद्धि का विशेष ध्यान रखना चाहिए। विराम चिन्हों का सही प्रयोग निबंध की गरिमा को बढ़ा देता है। यथास्थान उदाहरणों, सूक्तियों और काव्य पंक्तियों के प्रयोग से निबंध को प्रभावशाली बनाया जा सकता है। निबंध के अंग। निबंध के मुख्यतः तीन अंग होते हैं। भूमिका या प्रारंभ। निबंध का प्रारंभ आकर्षक और विषय को स्पष्ट करने वाला होना चाहिए। निबंध की भूमिका संक्षिप्त और प्रभावशाली होनी चाहिए। निबंध की भूमिका किसी उदाहरण, घटना, काव्य पंक्ति से प्रारंभ की जा सकती है। विषय वस्तु। यह निबंध का सबसे आवश्यक अंग है। मुख्य बिंदुओं को व्यवस्थित ढंग से अनुच्छेदों में विस्तार देना चाहिए। इसमें अनावश्यक ख्याली बातें नहीं लिखनी चाहिए। उपसंहार। यह निबंध का अंतिम भाग होता है जिसमें विषय का सार दिया जाता है। निबंध का समापन एकाएक नहीं होना चाहिए। कुल मिलाकर उपसंहार संक्षिप्त, आकर्षक व प्रभावशाली होना चाहिए। आइए निबंध पढ़ें। वर्षा ऋतु, संकेत बिंदु, भूमिका, वर्षा का आरंभ, मनोरम दृश्य, लाभ हानि, उपसंहार। हमारे देश में वर्ष में छह ऋतुएं आती हैं। हेमंत, शिशिर, वसंत, ग्रीष्म, वर्षा और शरद। इनमें से वसंत को यदि ऋतुराज कहा जाता है तो वर्षा को ऋतुओं की रानी माना जाता है। गर्मी में आसमान से बराती आग से जब भूतल तवे सा जलने लगता है, लू के गर्म थपेड़ों से फूल पौधे वृक्ष लताएं सब झुलस जाते हैं, प्राणी निढाल हो जाते हैं, चारों ओर त्राही त्राही मची होती है, सबकी दृष्टि आकाश की ओर लगी होती है। तब बादलों का घूंघट काढ़े, ढोल नगाड़ों के साथ बूंदों की छम छम पायल बजाती वर्षा रानी आती है। वर्षा की झड़ी लगते ही संपूर्ण प्राणी जगत प्रसन्नता से झूम उठता है। पशु पक्षी, नर नारी, बालक वृद्ध, सबका मन मयूर नाच उठता है। प्यासी धरती को शांति और शीतलता मिलती है। जंगल में मंगल छा जाता है। आकाश में काली घटाओं को देखकर मोर नाच उठते हैं। धरती पर नवजीवन का संचार होता है। वर्षा काल मेघ नभ छाए, गरजत लागत परम सुहाए। दामिनी दमक रही घन माही, खल की प्रीति यथा थिर नाही।
वर्षा ऋतु में नदी नाले, ताल तलैया सभी पानी से भर जाते हैं। दादुर के टर टर के स्वर चारों ओर सुनाई पड़ते हैं। वन उपवन हरियाली से ढक जाते हैं। पेड़ पौधे हरी पत्तियों से लद जाते हैं। बेलें झूमने लगती हैं, पक्षी चहचहाने लगते हैं। कृषकों के लिए तो वर्षा वरदान बनकर आती है। किसान खेतों में हल जोतता है, धान की रोपाई होती है। मक्का, ज्वार, बाजरे के लहलहाते खेत कृषक को नवजीवन प्रदान करते हैं। वर्षा के आने के साथ तीज त्योहार शुरू हो जाते हैं। बागों में झूले पड़ जाते हैं और स्त्रियां मल्हार गाने लगती हैं। हरियाली तीज पर साज श्रृंगार करके स्त्रियां झूला झूलती हैं, गीत गाती हैं। आम जामुन फालसे की बहार आ जाती है। कई बार अत्यधिक वर्षा से नदियों में बाढ़ आ जाती है, जिससे खेतों में लबालब पानी भर जाता है। फसलें नष्ट हो जाती हैं, लोग बेघर हो जाते हैं, जन धन की बहुत हानि होती है। वर्षा ऋतु में मक्खी, मच्छर और भांति भांति के कीट पतंगे बहुत बढ़ जाते हैं। जगह जगह पानी के भराव और कीचड़ से रोगों का प्रकोप बढ़ जाता है। अतः वर्षा ऋतु में हल्का और सुपाच्य भोजन ही ग्रहण करना चाहिए। स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। अनावृष्टि से यदि हानि होती है तो अतिवृष्टि भी संकटों का कारण बनती है। इसलिए उचित समय पर उचित परिमाण में ही वर्षा होने की कामना वेदों में की गई है। भारत की राजधानी दिल्ली। संकेत बिंदु, स्थिति, इतिहास, दर्शनीय स्थल, सांस्कृतिक गतिविधियों का केंद्र। भारत एक विशाल देश है। दिल्ली को इस विशाल देश की राजधानी होने का गौरव प्राप्त है। विश्व में दिल्ली की गणना प्रमुख नगरों में की जाती है। दिल्ली देश का दिल है। यहाँ होने वाली गतिविधियों का पूरे देश पर व्यापक असर पड़ता है। दिल्ली यमुना नदी के किनारे स्थित है। यह एक अत्यंत प्राचीन नगर है। इसका प्राचीनतम नाम इंद्रप्रस्थ है। कहते हैं इसे पांडवों ने बसाया था और यहीं पर युधिष्ठिर ने राजसूय यज्ञ किया था। अतीत से वर्तमान तक यह नगर कई रूपों में उभरा और कई शासकों का शासन इसने देखा है। दिल्ली के सौंदर्य और वैभव से आकृष्ट होकर अनेक आक्रमणकारियों ने इसे पदाक्रांत किया। आक्रमणकारियों ने जब पंचनद की उपजाऊ भूमि पर पैर रखे, तब अपनी कोख में छिपाई अपार धनराशि को बचाने के लिए यह द्वार रक्षिका कहलाई। द्वार को दहलीज या दहली कहने के कारण ही यह दहली या दिल्ली कहलाई। पृथ्वीराज चौहान की राजधानी दिल्ली ही थी। तत्पश्चात मुगलों ने इसे अपनी राजधानी बनाया। सन अठारह ईस्वी में दिल्ली रक्त से नहाई तथा 20वीं सदी में स्वतंत्रता की गर्जना से गूंज उठी। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात दिल्ली को भारत की राजधानी बनाया गया और दिल्ली के लाल किले की प्राचीर पर तिरंगा लहरा उठा। इस प्रकार दिल्ली ने अनेक उत्थान पतन देखे हैं और आज यह संसार की सर्वश्रेष्ठ राजधानियों में गिनी जाती है। दिल्ली में अनेक दर्शनीय स्थान हैं। मुगल काल के दर्शनीय स्थलों में जामा मस्जिद, लाल किला, हुमायूं का मकबरा, निजामुद्दीन की दरगाह प्रमुख हैं।
जामा मस्जिद और लाल किले का निर्माण मुगल सम्राट शाहजहां ने कराया था। हुमायूं का मकबरा मुगलकालीन स्थापत्य कला का उत्तम नमूना है। पुराना किला, जो अब खंडहर के रूप में ही बचा है, पांडवों ने बनवाया था। कुतुब मीनार और उसके पास स्थित लौ स्तंभ भी पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र है। अंग्रेजों द्वारा बनवाया गया राष्ट्रपति भवन, मुगल गार्डन, संसद भवन, केंद्रीय सचिवालय और इंडिया गेट वास्तुकला के अद्भुत नमूने हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति से अब तक दिल्ली के रंग रूप में काफी परिवर्तन हुआ है। गगनचुंबी इमारतों, पांच सितारा होटलों, फ्लाईओवरों और मेट्रो के निर्माण ने दिल्ली का रूप ही बदल दिया है। राष्ट्रीय संग्रहालय, राष्ट्रीय विज्ञान केंद्र, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, कला संग्रहालय, रेल संग्रहालय, लोधी गार्डन, बुद्ध पार्क और अनेक महत्वपूर्ण स्थान दिल्ली की शोभा बढ़ाते हैं। दिल्ली में कनॉट प्लेस, चांदनी चौक, करोल बाग जैसे बड़े बड़े बाजार हैं और जगह जगह पर नवनिर्मित मॉल दिखाई देते हैं। दिल्ली पूरे भारत का व्यापारिक केंद्र है। यहाँ देश के कोने कोने से लोग सामान खरीदने बेचने आते हैं। दिल्ली की साफ सुथरी सड़कें, विभिन्न देशों के दूतावास, सरकारी कार्यालय, पुराना सचिवालय, स्टेडियम इसे और आकर्षक बनाते हैं। दिल्ली देश की सांस्कृतिक गतिविधियों का भी केंद्र है। यहाँ समय समय पर अनेक उत्सव, मेले और पर्वों का आयोजन होता है। राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय में देश विदेश से छात्र प्रशिक्षण प्राप्त करने आते हैं। यहाँ संगीत नृत्य के कार्यक्रमों व कला प्रदर्शनियों का आयोजन होता है। दिल्ली में देश के सभी राज्यों के लोग रहते हैं। ऐसा लगता है मानो यह भारत का लघु रूप है। दिल्ली की जनसंख्या में उत्तरोत्तर वृद्धि हो रही है, जिसके कारण पानी, बिजली, आवास, यातायात आदि की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। फिर भी दिल्ली दिल वालों की है। शायर जौक के शब्दों में, हमने माना दकन में है बहुत से कदरे सुखन, कौन जाए जौक ये दिल्ली की गलियां छोड़कर।